नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं हूं प्रियदर्शन। Bihar में 2 अप्रैल को Amit Shah आने वाले हैं और गृह मंत्री के सासाराम दौरे के पहले अब सासाराम में बड़ी घटना सामने आई है, जहां आज बड़े स्तर पर उपद्रव हुआ है। जी हां, सासाराम में ये उपद्रव की सारी वारदात रामनवमी के जुलूस के बाद को लेकर हुई है। दरअसल कहा जा रहा है कि रामनवमी के बाद वहां पे कई उपद्रवियों ने सड़क पर उतर करके और बड़े स्तर पर हिंसा फैलाई है। वहां पे जो स्थानीय लोग हैं उन्हें एक तरीके से कहा जाए तो भयाक्रांत है इस पूरी घटना के बाद, और रामनवमी के जुलूस के बाद यह पूरी की पूरी घटना सासाराम में हुई है। हम अगर बात करें Amit Shah की तो Amit Shah सासाराम के दौरे पर आने वाले हैं। वे एक अप्रैल को patna आएंगे और उसके बाद 2 अप्रैल को सासाराम में सम्राट अशोक की जयंती समारोह में शामिल होंगे और वहां एक जनसभा को संबोधित करने वाले हैं। लेकिन उनके दौरे के अब ठीक पहले सासाराम से जो तस्वीरें और वीडियो सामने आ रहे हैं उसमें सासाराम में बड़े स्तर पर हिंसा हुई है। सासाराम में जहां तहां आगजनी की घटना हुई है, तोड़फोड़ की गई है, बड़े स्तर पर उपद्रवियों ने वहां पर सार्वजनिक और निजी संपत्ति को नुकसान पहुंचाया है और यह सब रामनवमी के ठीक बाद हुआ है। कहा जा रहा है कि इसमें एक धर्म विशेष को निशाना बनाते हुए कुछ लोगों ने इस पूरी की पूरी घटना को अंजाम दिया है और कई जो वीडियोज और फोटोज सामने आ रहे हैं उसमें अलग-अलग किस्म के लोग आज शुक्रवार को दोपहर के बाद अचानक से वहां पे उपद्रव और हिंसा करते हुए नजर आए हैं। ये तमाम जो वीडियोज और फोटोज आए हैं इसमें कोई आगजनी की भी घटना सामने आई है, हिंसा हो रहे हैं, उपद्रव हो रहे हैं और तमाम चीज़ों के बीच सासाराम में अभी धारा 144 भी लागू की, यानी कि सासाराम का जो नगर थाना क्षेत्र है जहां पर से कि ये घटनाएं सामने हुई हैं उन जगहों पर अब धारा 144 लगा दिया गया है। साथ ही बड़े स्तर पर वहां पुलिस की भी सुरक्षा व्यवस्था में तैनाती की गई है और शांति व्यवस्था बरकरार रखने के लिए बड़े स्तर पर वहां पुलिसकर्मियों को तैनात किया गया है। खुद जो जिले के आला पुलिस अधिकारी हैं वो तमाम जो स्थिति है उस पर नजर बनाए हुए हैं और कहा जा रहा है कि गृह विभाग की ओर से भी, साथ ही जो पुलिस के तमाम आला अधिकारी हैं उनकी ओर से भी जिला प्रशासन के साथ समन्वय स्थापित करके जिले में शांति व्यवस्था कायम रखने के लिए पुरजोर कोशिश की जा रही है। लेकिन इन सबके बीच बड़ी घटना यह है कि एक ओर गृहमंत्री Amit Shah Bihar के दौरे पर आने वाले हैं और उनका यह दौरा प्रमुखता से सासाराम को लेकर के ही है। सासाराम में वो सम्राट अशोक की जयंती में शामिल होंगे, वहां पर जनसभा को संबोधित करेंगे। लेकिन उनके दौरे के अब ठीक यह पहले इस तरीके की वहां पर हिंसा होने के बाद राज्य में राजनीति भी होने लगी है। भारतीय जनता पार्टी का कहना है कि यह सब एक सुनियोजित साजिश के तहत कराया जा रहा है ताकि Amit Shah के दौरे को विफल बनाया जाए। उनके दौरे के पहले सासाराम में एक तरीके से यह धार्मिक उन्माद फैलाने वाली बातें हो रही हैं। तो धर जो सासाराम में ये घटनाएं हुई हैं, यहाँ हिंसा और उपद्रव की पूरी की पूरी वारदात हुई है, इसके पीछे कौन से लोग हैं और आखिर इसके पीछे की वजह क्या है, आखिर किन कारणों से सासाराम में इस तरह से अचानक से हिंसा भड़की है। और कल ही रामनवमी समाप्त हुआ है, अभी रमजान का पवित्र महीना चल रहा है, इन सब के बीच इस तरीके से सासाराम में एक सांप्रदायिक तरीके से कहा जाए तो तनावपूर्ण स्थिति जो देखने को मिली है, इसमें क्या अपडेट्स आते हैं, कौन से लोग इसमें शामिल हैं, कौन से शरारती तत्वों के द्वारा इन घटनाओं को अंजाम दिया गया है और क्या इसका कोई वास्ता Amit Shah के सासाराम दौरे को लेकर है, हम आपको तमाम अपडेट्स बताएंगे। आप हमारे साथ बने रहे News4Nation पे।